नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का To The Point चैनल में स्वागत है। दोस्तों, यदि आप दसवीं पास हैं और दसवीं पास सरकारी नौकरी का इंतजार कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए है। आज के इस वीडियो में टेंथ पास गवर्नमेंट जॉब के बारे में बात करेंगे। एक बहुत ही अच्छी वैकेंसी है दोस्तों, जिसका notification जारी कर दिया गया है। ऑनलाइन आवेदन भी इसका शुरू हो गया है और इसमें योग्यता केवल दसवीं पास मांगा गया है। दसवीं पास इसमें सभी लोग आवेदन कर सकते हैं और केवल एक एग्जाम होगा। एक एग्जाम के बाद आपका इसमें सिलेक्शन हो जाएगा। वेतन भी इसमें ठीक ठाक मिलता है। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों इस वैकेंसी के बारे में डिटेल में बात करेंगे, जैसे कि योग्यता के साथ साथ एज लिमिट क्या निर्धारित किया गया है, एग्जाम पैटर्न इसका क्या है, syllabus इसका क्या है, किस प्रकार से इसमें चयन होता है, इन सब के बारे में आज के इस वीडियो में बात करेंगे। आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से और लास्ट तक देखिए। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। यहाँ पर दोस्तों हम वैकेंसी की बात कर रहे हैं MTS multitasking staff and havaldar, MTS की यह वैकेंसी है और इसके लिए दोस्तों यहाँ पर जो ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया है यह 27 जून 2024 से 31 जुलाई 2024 तक निर्धारित किया गया है। और यहाँ पर दोस्तों लास्ट डेट की बात करें तो 31 जुलाई 2024 है। पेमेंट की लास्ट डेट की बात करें तो एक आठ दो हज़ार चौबीस है, एक अगस्त 2024 है। और करेक्शन की जो डेट है दोस्तों सोलह आठ दो हज़ार चौबीस से सत्रह आठ दो हज़ार चौबीस तक है। और एग्ज़ाम आपका कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन जो है ये अक्टूबर नवंबर 2024 में होगा। तो mts की ये वैकेंसी है दोस्तों, लगभग 8000 पदों पर ये वैकेंसी निकाली गई है। इसमें havaldar के भी कुछ पोस्ट हैं और कुछ mts के पोस्ट हैं, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों इसके बारे में आगे बात करते हैं वैकेंसी के बारे में। वैकेंसीज यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। mts की बात करते हैं तो चार हज़ार आठ सौ सत्तासी, अड़तालीस सौ सत्तासी पोस्ट है केवल mts के लिए। havaldar की बात करते हैं तो इसके लिए चौंतीस सौ उनतालीस है, मतलब तीन हज़ार चार सौ उनतालीस पोस्ट है havaldar के लिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। यहाँ पर दोस्तों ऑफिशियल notification है, आप लोग देख सकते हैं, इसमें ऑफिशियल सभी चीज़ें बताई गई हैं। यहाँ पर हम एज लिमिट की बात करेंगे तो एज लिमिट आप लोग देख सकते हैं 18 से 25 साल है। यह दोस्तों केवल mts के लिए है और 18 से 27 है havaldar के लिए। आप लोग ध्यान से यहाँ पर देखते हुए चलिए, 18 से 25 है mts के लिए, 18 से 27 है havaldar के लिए। लेकिन यहाँ पर एससी एसटी ओबीसी को एज में छूट भी है। जैसे कि एससी एसटी की बात करते हैं तो 5 साल की छूट है, 18 से 25 है तो ये छूट के बाद 18 से 30 हो जाएगा एज, ठीक है। ओबीसी की बात करते हैं तो 3 साल की छूट है, मतलब 18 से 25 है तो 3 साल का जो छूट है इसके बाद 18 से 28 आपका हो जाएगा। तो इस तरह से आप देख सकते हैं। पीडब्ल्यूबीडी की बात करते हैं अनरिजर्व्ड, तो यहाँ पर 10 साल की छूट है। पीडब्ल्यूबीडी ओबीसी की बात करते हैं तो 13 साल की छूट है। पीडब्ल्यूबीडी एससी एसटी की बात करते हैं तो 15 साल की छूट है। एक्स सर्विसमैन की बात करते हैं तो 3 साल की छूट है, ठीक है। तो यहाँ पर एज लिमिट के बारे में भी आपको बता दिया गया है।
आप लोग इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखते हुए चलिए, यहाँ पर एक एक करके ऑफिशियल जानकारी आपको दी जाएगी, किसी भी प्रकार का कोई डाउट आपका यहाँ पर नहीं रहेगा, ठीक है। तो ध्यान से आप लोग देखते हुए चलिए, इसमें आप लोग फॉर्म अप्लाई जरूर कीजिए, बहुत ही अच्छी वैकेंसी है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर मैट्रिकुलेशन मांगा गया है, दसवीं पास मांगा गया है। दसवीं पास सभी लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यहाँ पर दसवीं पास मांगा गया है। अब इसके बाद दोस्तों आगे बढ़ते हैं, जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं उसे यहाँ पर देखेंगे। यहाँ पर फीस की बात कर लेते हैं, एप्लीकेशन फ़ीस की तो सौ रुपये है। ऑनलाइन आवेदन की जो फीस है दोस्तों यहाँ पर सौ रुपये है। और इसके बाद आगे बढ़ते हैं, इसके बाद देखते हैं जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं। आप लोग ध्यान से इस वीडियो को देखते हुए चलिए, इसमें आप लोग फॉर्म ज़रूर अप्लाई कीजिए। स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन की बात करते हैं, सबसे पहले mts की बात कर लेते हैं, mts पोस्ट के लिए। तो यहाँ पर दोस्तों बताया जा रहा है कि कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन होगा mts के लिए और havaldar के लिए भी होगा कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन, दोनों पोस्ट के लिए। यहाँ पर दोस्तों havaldar की बात करते हैं तो इसके लिए इसके लिए आपका फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट भी होगा पीईटी, और फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट भी होगा पीएसटी, केवल havaldar के लिए है। ध्यान रखिएगा, जो आपका एग्जाम है mts का, इसका केवल एक एग्जाम होगा कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन। havaldar के लिए कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन के साथ साथ आपका पीईटी और पीएसटी भी होगा, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट भी होगा और फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, केवल havaldar के लिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर लैंग्वेज की बात कर लेते हैं। जो आपका एग्जाम होगा यह दोस्तों हिंदी, इंग्लिश और तेरह रीजनल लैंग्वेज में होगा, यहाँ पर लैंग्वेज दिया गया है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, यहाँ पर अब कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन की बात कर लेते हैं, सीबीई की बात कर लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर दो सेशन में आपका एग्जाम होगा। सेशन फर्स्ट में मैथ से 20 प्रश्न पूछा जाएगा, 60 नंबर का होगा, केवल 20 प्रश्न मैथ से पूछा जाएगा सेशन फर्स्ट में। और यहाँ पर सेशन फर्स्ट में पार्ट टू में रीजनिंग भी पूछा जाएगा 20 क्वेश्चन। तो सेशन फर्स्ट में मैथ और रीजनिंग, 20 मैथ का क्वेश्चन रहेगा, 20 रीजनिंग का क्वेश्चन रहेगा सेशन फर्स्ट में, ठीक है। और दोनों 60-60 नंबर का होगा। इसके लिए 45 मिनट का समय आपको मिलेगा। इसके बाद सेशन सेकंड आपका शुरू हो जाएगा। इसमें आप देखेंगे जनरल अवेयरनेस जो है इससे 25 प्रश्न आपसे पूछा जाएगा और इंग्लिश से, इंग्लिश लैंग्वेज से 25 प्रश्न पूछा जाएगा और ये 75-75 नंबर का होगा। इसके लिए भी समय 45 मिनट का दिया जाएगा। तो दो सेशन में आपका एग्जाम होगा, एक ही दिन आपका एग्जाम होगा, सेशन फर्स्ट और सेशन सेकंड।
यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं लिखा गया है computer based examination will be conducted in two sessions, मतलब दो सेशन में आपका एग्जाम होगा, सेशन फर्स्ट और सेशन सेकंड, और ये सेम डे ही होगा। दोनों सेशन का एग्जाम जो है सेम डे ही होगा। 45 मिनट का समय दिया जाएगा सेशन फर्स्ट के लिए और 45 मिनट का समय दिया जाएगा सेशन सेकंड के लिए। 45 मिनट जब आपका हो जाएगा तो सेशन फर्स्ट ऑटोमेटिक क्लोज हो जाएगा और इसके बाद सेशन सेकंड आपका शुरू हो जाएगा। फिर 45 मिनट होने के बाद सेशन सेकंड भी आपका बंद हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। कंप्यूटर बेस्ड जो एग्जामिनेशन होगा दोस्तों, इसमें जो प्रश्न होंगे ऑब्जेक्टिव टाइप के होंगे, इसको भी आप लोग ध्यान रखिएगा। और इसमें दोस्तों बताया गया है कि सेशन फर्स्ट में कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा। ध्यान से आप लोग समझ लीजिए, सेशन फर्स्ट में कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगा, लेकिन सेशन सेकंड में दोस्तों निगेटिव मार्किंग रहेगा। प्रत्येक गलत उत्तर के लिए एक अंक इसमें कटेगा। यहाँ पर आप लोग अच्छे से समझ लीजिए, सेशन फर्स्ट के लिए कोई भी निगेटिव मार्किंग नहीं है, सेशन सेकंड के लिए यहाँ पर निगेटिव मार्किंग है, प्रत्येक गलत उत्तर के लिए एक नंबर आपका यहाँ पर कटेगा। और इसमें दोस्तों नॉर्मलाइज्ड प्रक्रिया भी होगी, यह भी इसमें बताया गया है। तो आप लोग एग्जाम पैटर्न अच्छे से समझ लीजिए। 20 प्रश्न आपसे पूछा जाएगा मैथ से, 20 रीजनिंग से, और 25 प्रश्न जनरल अवेयरनेस से पूछा जाएगा, 25 प्रश्न इंग्लिश लैंग्वेज से पूछा जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। यहाँ पर अब syllabus की बात कर लेते हैं। syllabus भी आप लोग ध्यान से देख लीजिए। इसमें आप लोग देखेंगे मैथ में आपसे क्या पूछेगा। मैथ में दोस्तों आपसे यहाँ पर पूछेगा होल नंबर से पूछेगा, एलसीएम एचसीएफ से प्रश्न पूछेगा, डेसिमल से प्रश्न पूछेगा, फ्रैक्शन से प्रश्न पूछा जाएगा, रिलेशनशिप बिटवीन नंबर से प्रश्न पूछा जाएगा, fundamental arithmetic operations and BODMAS से प्रश्न पूछा जाएगा, परसेंटेज से प्रश्न पूछा जाएगा, रेशियो और प्रपोर्शन से प्रश्न पूछा जाएगा, और वर्क एंड टाइम से प्रश्न पूछा जाएगा। तो इस तरह से आप लोग पूरा टॉपिक यहाँ पर देख सकते हैं। आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। प्रॉफिट लॉस हो गया, इससे प्रश्न पूछा जाएगा, डिस्काउंट, एरिया, इन सबसे संबंधित प्रश्न पूछा जाएगा। ठीक है, डिस्टेंस, टाइम से प्रश्न पूछा जाएगा, स्क्वायर और स्क्वायर रूट से प्रश्न पूछा जाएगा, ग्राफ और डाटा से प्रश्न पूछा जाएगा। ठीक है, तो ये आपका मैथ का syllabus है। इसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं रीजनिंग का syllabus दिया गया है। रीजनिंग में आपसे क्या पूछेगा, इसमें आप लोग देखेंगे न्यूमेरिक सीरीज से प्रश्न पूछा जाएगा, कोडिंग डिकोडिंग से, एनालॉगी से प्रश्न पूछा जाएगा, और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं प्रॉब्लम सॉल्विंग और एनालिसिस से प्रश्न पूछा जाएगा, कैलेंडर क्लॉक से प्रश्न पूछा जाएगा, कैलकुलेशन से प्रश्न पूछा जाएगा, एज कैलकुलेशन। तो टॉपिक आप लोग देख सकते हैं, स्क्रीनशॉट आप लोग syllabus का ले सकते हैं। ठीक है, जनरल अवेयरनेस आप लोग देख सकते हैं, इसमें सोशल साइंस से प्रश्न पूछा जाएगा, सोशल स्टडी से। इसके अंतर्गत history, geography, art and culture, civics, economics, इन सबसे प्रश्न पूछा जाएगा। जनरल साइंस, इन्वायरमेंटल स्टडीज से प्रश्न पूछा जाएगा, टेंथ स्टैंडर्ड का होगा, ठीक है। तो जनरल अवेयरनेस का syllabus आप लोग देख सकते हैं। इंग्लिश लैंग्वेज में भी आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर ग्रामर, इंग्लिश ग्रामर से प्रश्न पूछा जाएगा और सेंटेंस स्ट्रक्चर से प्रश्न पूछा जाएगा, साइनानिम्स और एंटानिम से प्रश्न पूछा जाएगा, करेक्ट यूजेस से प्रश्न पूछा जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से पैराग्राफ से संबंधित प्रश्न पूछा जाएगा, कॉम्प्रिहेंशन से संबंधित प्रश्न पूछा जाएगा। तो इंग्लिश का syllabus भी यहाँ पर दिया गया है। तो पूरा syllabus आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट आप लोग ले सकते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हैं दोस्तों। इसके बाद यहाँ पर बात करेंगे जो havaldar का पोस्ट है उसके लिए यहाँ पर बताया गया था दोस्तों पीईटी और पीएसटी होगा। इसमें क्या होगा, यह भी दोस्तों बहुत ही आसान है। फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट में पीईटी में आप देखेंगे वॉकिंग, मतलब यहाँ पर लिखा गया है पंद्रह मिनट में सोलह सौ मीटर आपको चलना है या दौड़ना है पंद्रह मिनट में, और फीमेल के लिए बीस मिनट में एक किलोमीटर। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर पीएसटी की बात कर लेते हैं। पीएसटी में फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट में आप देखेंगे मेल कैंडिडेट के लिए जो हाइट है एक सौ सत्तावन दशमलव पाँच सेंटीमीटर है, चेस्ट इक्यासी सेंटीमीटर यहाँ पर निर्धारित किया गया है। फीमेल की बात करते हैं, हाइट एक सौ बावन सेंटीमीटर है, वेट अड़तालीस किलोग्राम है। तो यहाँ पर हाइट और वेट के बारे में भी आपको बता दिया गया। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों, इसके बाद देखते हैं क्या इसमें दिया गया है। तो बहुत ही अच्छी वैकेंसी दोस्तों, बहुत ही आसान प्रक्रिया है। ये जो पीएसटी और पीईटी है दोस्तों, ये केवल havaldar पोस्ट के लिए है। mts के लिए केवल एक एग्जाम आपको देना है बस, जिसके बारे में आपको बता दिया गया, syllabus भी आपको बता दिया गया। syllabus दोनों के लिए सेम है, havaldar के लिए भी सेम है और mts के लिए भी सेम ही है। इसके बाद दोस्तों एग्जामिनेशन और पीएसटी पीईटी होने के बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। पीएसटी पीईटी केवल havaldar में होगा, mts में नहीं होगा। mts का एग्जाम होने के बाद आपका डीवी हो जाएगा, ठीक है। तो ये आसान सी प्रक्रिया है दोस्तों। mts की जो वैकेंसी है बहुत ही अच्छी वैकेंसी है। वेतन इसमें दोस्तों बीस से पच्चीस हज़ार रुपये स्टार्टिंग है, बीस से लेकर पच्चीस हज़ार रुपये स्टार्टिंग में इसमें दिया जाता है, उसके बाद बढ़ता ही रहता है। तो वेतन भी इसमें ठीक है। आप लोग इसमें फॉर्म जरूर अप्लाई कीजिए। इसका ऑनलाइन आवेदन दोस्तों शुरू हो गया है। मोड ऑफ सिलेक्शन की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर दोस्तों बताया गया है सेशन फर्स्ट और सेशन सेकंड दोनों कंप्यूटर बेस्ड होगा और मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स भी इसमें निर्धारित किया गया है। जनरल के लिए तीस प्रतिशत मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स है, ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए पच्चीस प्रतिशत है, ऑल अदर कैटेगरीज के लिए बीस प्रतिशत है। तो जनरल के लिए तीस प्रतिशत है, ओबीसी ईडब्ल्यूएस के लिए पच्चीस प्रतिशत और अन्य कैटेगरी के लिए बीस प्रतिशत क्वालिफाइंग मार्क्स इसमें निर्धारित किया गया है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आगे बताया गया है कि mts पोस्ट के लिए mts पोस्ट के लिए सेशन सेकंड के परफॉर्मेंस के आधार पर शॉर्टलिस्ट किया जाएगा।
और havaldar की पोस्ट के लिए भी सेशन सेकंड के परफॉर्मेंस के आधार पर शॉर्टलिस्ट किया जाएगा और साथ में पीईटी पीएसटी में जो कैंडिडेट शामिल रहेंगे उसको मिला करके सेशन सेकंड के परफॉर्मेंस के आधार पर इसमें शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों शॉर्टलिस्ट के बारे में भी बता दिया गया है कैसे शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। तो यहाँ पर जो बेसिक जानकारी है दोस्तों और जो महत्वपूर्ण जानकारी है आपको यहाँ पर बता दिया गया है। अब आप लोग इसमें फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और अच्छे से तैयारी करके आप इसमें सिलेक्शन ले सकते हैं। तो ठीक है दोस्तों, इस वीडियो को अब यहीं पर समाप्त करते हैं। इसके अलावा भी आपके मन में कोई डाउट है तो आप लोग comment करके पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।